हेलो दोस्तों, अब हम आपको सिखाएंगे जो है कि प्रश्न नंबर तीन, प्रश्न नंबर तीन हम लोग कैसे हल करेंगे। इसे जो है कि सबसे पहले आप यदि आप हमारे उदाहरण को नहीं देखे हैं तो हमारे प्ले लिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको उदाहरण मिल जाएंगे। तो सबसे पहले किसी भी प्रश्नावली को स्टार्ट करने से पहले आप हमारे उदाहरण को समझ लेंगे तो आपको जो है कि प्रश्नावली आपको समझ में आ जाएगी। तो ये आपका प्रश्न है जो है कि प्रश्नावली जो है कि 5.1 का क्वेश्चन नंबर अब थ्री देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन नंबर दो आप देख लिए हैं, यदि नहीं देख पाए हैं तो हमारे प्ले लिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको वीडियो मिलते रहेंगे। तो ऐसे ही हमारे साथ जुड़े रहिए और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए और हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि ये जो आप वीडियो देख रहे हैं आपको वीडियो कैसा लगा है, और यदि वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए। तो चलिए हम आपको लेकर चलते हैं प्रश्न नंबर तीन को। प्रश्न नंबर तीन में, प्रश्न नंबर तीन आपका है क्या कि निम्नलिखित में से प्रत्येक एपी के लिए, एपी माने होता है samantar sreni, यानी कि जो भी ये आपकी samantar sreni दी गई है इस samantar sreni में प्रथम पद तथा सार्वंतर ज्ञात कीजिए। प्रथम पद को ए से इंडिकेट किया गया है, पहले आप उदाहरण समझ लीजिए क्योंकि उदाहरण में सब कुछ बताया गया है। तो प्रथम पद को ए से इंडिकेट करते हैं और सार्वंतर किससे, डी से। तो प्रत्येक हम प्रश्न है जो भी आपके ये प्रश्न दिए गए हैं प्रत्येक प्रश्न के जो है कि प्रथम पद निकालेंगे और सार्वंतर। तो चलिए हम निकालते हैं क्वेश्चन नंबर एक, पहले को देखते हैं। तो इसमें जो है यानी कि श्रेणी आपकी दी गई है तीन एक माइनस वन और क्या माइनस तीन, ठीक है। यह आपकी जो है कि एपी है, यह श्रेणी samantar sreni है। इस samantar sreni में प्रथम पद देखिए, प्रथम पद को किससे इंडिकेट करते हैं, ए से। पहले आपको उदाहरण में बता दिया गया, उदाहरण में सब कुछ आपको क्लियर कर दिया गया। यदि आप उदाहरण नहीं देखें तो उदाहरण पहले समझ लीजिए। तो प्रथम पद, प्रथम पद की बात हम करते हैं तो जो आपका पहला अवयव होता है, ठीक है, ये जो श्रेणी है इस श्रेणी का जो पहला अवयव आपका होता है यह प्रथम पद होता है, जो पहला अवयव हो। तो इसका पहला अवयव क्या है, तीन। तो यानी कि आपका प्रथम पद कितना मिला, तीन मिला। अब बात करते हैं सार्वंतर की, दूसरा सार्वंतर भी निकालना है। तो सार्वंतर की बात करते हैं तो सार्वंतर किसे इंडिकेट करते हैं, डी से। तो सार्वंतर कैसे फाइंड करते हैं, दूसरे में से पहले को घटाते हैं, तीसरे में से दूसरे को घटाते हैं, यानी कि प्रत्येक अगले पद में से जो है कि पीछे वाले पद को क्या किया जाता है, घटा दिया जाता है, तो आपका फाइंड हो जाता है क्या, सार्व अंतर। तो एक से पहले पहले पद को लिया नहीं जाता है क्योंकि पहले पद से पीछे वाला पद मालूम नहीं है तो घटेगा नहीं। तो आप स्टार्टिंग करेंगे कि दूसरा माइनस क्या पहला, या स्टार्टिंग करेंगे तीसरा माइनस क्या दूसरा। यदि पहले में से दूसरे को घटाते हैं तो उस समय, यदि दूसरे तीसरे में से दूसरे को घटाते हैं तो उस समय जो इनका वैल्यू यदि समान आते हैं तो सार्वंतर आपका वही होगा। तो चलिए दूसरे में से तीसरे को घटाइए, Three minus sorry one minus क्या थ्री, यानी कि दूसरा पद वन है, तीसरा पहला पद थ्री, तो आपका कितना हो जाएगा माइनस टू। ठीक है, इसका भी यदि माइनस टू आता है तो अब हम कहेंगे कि samantar sreni में है, यानी कि सार्वंतर हुआ है। चलिए इसको घटा देते हैं। तीसरा पद माइनस एक है और माइनस दूसरा पद पूछ रहा है तो कितना है दो, बराबर आपका कितना हो गया माइनस थ्री, नहीं माइनस वन है ना, ये आपका माइनस वन और क्या है वन, इजकल टू हो जाए कितना, यानी कि आपका डी का वैल्यू कितना हो गया दोस्तों दो। ठीक है, माइनस दो हो गया। वीडियो वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कर दीजिए और अभी तक हमारे साथ नहीं जुड़े चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो ए बराबर आपका हो जाएगा थ्री और डी बराबर क्या माइनस दो। ठीक है, प्रथम पद मिल गया तीन हो गया और सार्वंतर कितना हो गया माइनस दो। चलिए ये रहा आपका पहला। चलिए अब हम देखते हैं दूसरे को। दूसरे का देखते हैं कि इसका प्रथम पद क्या है, सार्वंतर क्या है। पहले आप देखकर बता सकते हैं प्रथम पद minus five minus one three और क्या सेवन। दोस्तों ये वीडियो जो है कि यदि देख रहे हैं आप तो शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा ताकि पूरा आपको जो है कि सवाल समझ में आ जाए। चलिए इसमें प्रथम पद देखते हैं। प्रथम पद ए बराबर, ठीक है, प्रथम पद ए बराबर, तो पहला पद क्या है माइनस फाइव, जो पहला पद है वो प्रथम पद होता है, तो आपका माइनस फाइव हो गया। अब चलिए सार्व अंतर देखते हैं। सार्व अंतर, तो सार्व अंतर क्या होता है डी, तो सार्व अंतर कितना हो गया डी, यानी कि आप निकालेंगे दूसरा माइनस क्या पहला। देखिए जिस तरह से निकालना है प्रोसेस, यानी हमेशा जिस तरह से हम निकालें उसी तरह से सभी का निकाला जाएगा, या तीसरा तीसरा माइनस क्या दूसरा, ठीक है, इसी तरह से। तो चलिए दूसरा माइनस दूसरा क्या है मान माइनस वन, ठीक है। अब फार्मूला में आपका माइनस, देखिए फार्मूला में माइनस है तो माइनस लगा दिए, लेकिन आपका पहला, ये आपका पहला पद है, ये दूसरा पद है, ये आपका तीसरा है और ये आपका क्या है चौथा, ठीक है। तो दूसरा कह रहा है तो दूसरे का माइनस वन हो गया, रख दिए। लेकिन पहला पहला पूछ रहा है तो पहला माइनस पाँच है तो आप रख देंगे माइनस क्या पाँच, पहले इसको हल कर लीजिए। तो माइनस वन माइनस माइनस गुणा प्लस पाँच इजिकल टू कितना हो जाएगा फोर, क्योंकि पाँच में से एक घटेगा तो चार होगा, आप पाँच बढ़ाए तो प्लस चार, ठीक है, समझ में आ रहा है। चलिए ठीक है इतना, तो ये आपका हो गया सार्वंतर कितना हुआ चार। चलिए इसका देखते हैं, इसका भी कितना आता है तीन है, तीसरा पद क्या है तीन, माइनस, सूत्र में माइनस है तो माइनस लगाएंगे हमेशा। दूसरा पद क्या है माइनस वन है तो माइनस वन पहले रख लीजिए, इसको हल कर दीजिए, तीन माइनस माइनस में प्लस हो जाएगा क्या वन बराबर क्या चार, यानी कि डी बराबर कितना मिला सार्वंतर, दोनों का चार है ना, यानी कि दोनों का चार है तो एक बार चार लिख देंगे, यानी कि डी बराबर कितना मिला चार मिला, ठीक है।
चलिए आंसर में क्या हो जाएगा, यदि वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए। यानी कि ए प्रथम पद क्या है, माइनस पाँच है, और डी बराबर क्या है, माइनस सॉरी डी बराबर क्या है, चार। ठीक है दोस्तों, समझ में आ रहा है हमको, ये पूरा विश्वास होगा कि आपको समझ में आ गया होगा, क्योंकि आप पहले उदाहरण समझ लिए हैं। यदि आप नहीं समझे तो पहले उदाहरण हमारे, हमारे उदाहरण को पहले समझ लीजिए, उसके पूरा आपको सवाल जो है कि समझ में आ जाएगा कैसे क्या हो रहा है। यानी one by three comma five by three comma nine by three comma ये हो गया थर्टीन बाई क्या थ्री डैश डैश। चलिए इसका प्रथम पद देखते हैं। प्रथम पद, तो प्रथम पद ए होता है, तो ए बराबर कितना है प्रथम पद, एक बटा में क्या तीन। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ से आज ये सार्वंतर देखते हैं। तो सार्वंतर डी है ना, डी बराबर होता है क्या, दूसरा माइनस क्या पहला, ठीक है, तीसरा माइनस क्या दूसरा, इसी तरह से निकालते हैं। चलिए दूसरा, तो दूसरा आपका क्या है पाँच बटा में तीन माइनस पहला क्या है एक बटा में तीन, तो दोनों का हर हर समान है तो तीन हो जाएगा। ठीक है, अब दोनों का जब हर समान है तो देखिए पाँच और माइनस एक घटा दीजिए यहीं से, तो पाँच में से एक घटेगा तो कितना हो जाएगा चार, यानी चार बटा में तीन हो गया। यदि इस तरह से आप नहीं करना चाहते हैं तो चलिए एलसीएम तीन तीन का एलसीएम तीन हो जाएगा, तीन से तीन में भाग एक बार और एक से पाँच में गुणा पाँच माइनस तीन से तीन में भाग एक बार और एक से एक में एक हो जाएगा। अब ये पाँच में से एक घट जाएगा तो चार बटा में कितना हो जाएगा तीन, डी का मान चार बटा में तीन आया पहला। चलिए इसका भी देखते हैं कि इसका भी समान आता है कि नहीं। तीसरा, तो पहला दूसरा तीसरा, तीसरा मान है नौ बटा में कितना तीन माइनस दूसरा पूछ रहे हैं तो दूसरा पद है पाँच बटा में क्या तीन, चलिए इसका भी एलसीएम ले लीजिए तीन हो जाएगा। वही क्रिया करेंगे तो ये नौ हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा पाँच, घटा दीजिए तो चार बटा में कितना हो जाएगा तीन। दोनों का मान समान आया, यानी कि डी बराबर कितना, सार्वंतर कितना हुआ चार बटा में तीन। हम इसलिए दो बार निकाल कर दिखा रहे हैं क्योंकि यदि मान लीजिए कभी बार कभी जो है कि यदि सार्वंतर ये दोनों का मान यदि समान नहीं होगा तब तो ये samantar sreni नहीं है, आपका सवाल गलत हो जाएगा। क्योंकि इसका जो है कि समांतर जो सार्वंतर समान आ रहा है तब ये samantar sreni में है और सार्वंतर हो गया आपका चार बटा में क्या तीन, ये हो गया आपका क्या आंसर। दोस्तों वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कर दीजिए और दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। यहाँ से ए बराबर आपका हो जाएगा वन बाई थ्री और डी बराबर हो जाएगा चार बाई क्या थ्री। ठीक है, ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर थ्री। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर को देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर फोर, ठीक है, आपका क्वेश्चन नंबर फोर है जीरो पॉइंट क्या है, सिक्स है, और comma one point seven, two point eight और थ्री पॉइंट क्या नाइन डैश डैश डैश, ठीक है। अब यहाँ से आप प्रथम पद देखिए, प्रथम पद, तो प्रथम पद ए बराबर कितना है, जीरो पॉइंट क्या सिक्स है। चलिए सार्वांतर देखिए, अब सार्वांतर आपको पता है कैसे निकालते हैं, सभी में जिस तरह से आपको जो है कि सभी में बताया गया उसी तरह से इसमें भी हल करेंगे। ये आपका हो जाएगा दूसरा माइनस क्या पहला, तीसरा माइनस क्या दूसरा, ठीक है। चलिए हल कर कीजिए। दूसरा ये है पहला वैल्यू, दूसरा वैल्यू, तीसरा, ऐसे हम लिख लेते हैं पहला, दूसरा, तीसरा मान और ये क्या है चौथा मान, ठीक है। तो कह रहे हैं कि दूसरा माइनस पहले, यानी दूसरे में से पहले को क्या करेंगे घटाएंगे, तो यहाँ से आपका हो जाएगा दूसरा क्या है एक दशमलव सात, और घटाना है पहले को, पहला क्या है जीरो पॉइंट कितना सिक्स, यानी कि आपको जो है कि एक दशमलव सात में से घटाना है जीरो पॉइंट क्या सिक्स, घटा दीजिए आपका, तो ये हो जाएगा सात में से छः घटेगा तो एक हो जाएगा पॉइंट क्या एक, यानी कि आपका सार अंतर मिल रहा है एक दशमलव क्या एक, ठीक है। तो आपका एक पहले का तो एक दशमलव, चलिए इसको इसको भी निकाल कर देख लेते हैं एक दशमलव एक आता है या नहीं। तीसरा, तीसरा है कितना है दो दशमलव आठ माइनस दूसरा क्या है एक दशमलव क्या सात, घटा कर देख लीजिए आठ में सात घटेगा तो एक हो जाएगा पॉइंट, दो में से घटेगा तो इसका भी सार्वांतर समान आया, यानी कि डी बराबर आपका हो जाएगा एक दशमलव कितना एक, ठीक है। तो आंसर में आपका क्या क्या हो जाएगा इसको देख लेते हैं। तो प्रथम पद आपका हो गया जीरो पॉइंट क्या सिक्स हो गया, और सार्वांतर हो गया वन पॉइंट क्या फोर, ठीक है। दोस्तों हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। यदि वीडियो अच्छा लगा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए यदि अभी तक हमारे साथ नहीं जुड़े हैं तो, क्योंकि मैं ऐसा ही लगातार वीडियो लेकर आता रहता हूं। चलिए दोस्तों हम आपको लेकर चलें क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। चलिए दोस्तों मिलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर में कि क्वेश्चन नंबर फोर जो है आपका कैसे हल किया जाएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर में।